प्रोग अबढ़ डिली के दो मुकाबलों की वापस से शुरुआत हो चुगी और इसमें बहुत बड़े मुकाबले होने वाले हर्याना स्टीलर्स और गुजराज जाइंट्स का एक मुकाबला होगा दबंग दिल्ली और इस टीम का वापस मुकाबला होने वाला है यू मुंबा के खिलाफ जब पिछली बार ये दो टीमें भीडी थी तो कई शांदार प्रेशन देखने को मिले थे हरियाना स्टीलर्स ने गुजराज जाइंट्स को हराया था दबंग दिल्ली के लिए नवीन एक्सप्रेस उतरे थे एक सूपर टेन उन्होंने लगाया था यू मुंबा को हराया था और इस माच में नवीन उतरेंगे या नहीं यह आपको बताएंगे लेकिन उससे पहले भारत का सबसे बड़ा गेविंग फ्लाटफॉर्म विंजो यहां पर आपको सौस से जादा गेम्स मिलते हैं वो भी बारा भाशाओं में और सबसे अच्छी बात यह है कि यहां आपको पनी टीम बनाने का जंजट नहीं पालना पड़ता क्योंकि इसके साथ वर्ल्ल वाल नाम का फॉर्मिट भी है जहां पर एक गेम में दो से चार्टी में भीड़ती है जो जीती है उसको मिलते हैं कूपन्स इन कूपन्स का इस्तमाल आप अमेज़ान फ्लिपकार्ट विग बास्केट होट स्टार पकर सकते हैं और आप ललेंट आप वीवर हैं तो आपके लिए खास यह भी है कि जब आप पहली बार साइन अप करेंगे तो आपको 50 रुबे का कैश बैक मिलेगा मैच पर वापस लोटते हैं पहला मुकाबला विकास कंडोला की टीम हरियाना स्टीलर्स का होने वाला है गुजराज जाइंट के खिलाफ इस मैच में क्या कुछ होगा कि इन खिलाडियों पर नज़रे रख सकते हैं तो पहले थोड़ा सा बैक्ग्राउंड की बात कर लेते ह हरियाना स्टीलर्स बहुत शांदार फॉर्म में है हाल में अपना मुकाबला तेल्गू के खिलाफ एक टाई खेला था उस मुकाबले में ये टीम अल्मोस्ट जीत गई थी लेकिन संदीब कंडोला का वो डिफेंस और विकास कंडोला उनके सामने थोड़ा सा फस गए थे इ इन सब टीमों को एक एक बार हरा चुकी है और जो मुकाबले गवाएं हैं पाच मुकाबले हरियाना स्टीलर्स अपने गवाएं हैं पटना पाइलेट्स जैपर विंक पैंथर्स बिंगलूरू बुल्स तमिल थराइवाज और एक बार फिर से दिल्ली को इस टीम ने हराया दूसरी तरफ ड्रो मुकाबलों की बात की जाएं तो कुल तीन मुकाबले स्टीम ने ड्रो खेले हैं मुंबा के खिलाफ यूपी योधा के खिलाफ तेल्गू टाइटन्स के खिलाफ इसके लावा ऑपोसीशन टीम गुजराथ जाइंट्स की बात की जाएं तो उसमें कई बड़े नाम है रविंद्र पहल उसमें से एक है वो मैट पर उतरेंगे है नहीं इस पर भी बात करेंगे लेकिन उससे पहले गुजरात क्या जो ओवराल स्कोर बोर्ड रहा है या जिस तरीके से स्टीम ने परफॉर्म किया है इस पर बात कर लेते हैं गुजरात जाइंट्स अपने 12 मुकाबले खेले हैं जिसमें से कुल 3 मुकाबले जीते हैं और ये जीत जैपर पिंग पैंथर्स सेलगू टाइटन्स और तमिल थलाइवास के खलाफ आई थी जो मुकाबले गवाए थे 6 मुकाबले इस टीम ने गवाए है बिंगॉल वारियर्स हर्याना स्टीलर्स पुनेरी पल्टन, पटना पाइरेट्स, बिंगलूरू बॉल्स, दबंग दिल्ली इन सब टीमों के खलाफ अपने मैचेस गवाए हैं और कुल 3 मुकाबले ही इस टीम ने ड्रौ खेले हैं दबंग दिल्ली के खलाफ एक ड्रौ खेला उसके बाद यूपी योधा के खलाफ और यू मुंबा के साथ भी एक ड्रौ ये टीम खेल चुकी है, इनके स्टार परफॉर्मर्स की बात की जाए, गुजराज जाएंस की जिस मैच पे जिन खिलाडियों पर सारा दाव रहेगा, उनमेंसे एक राकेश नर्वाल रहेंगे, इनके बीते कुछ मेकाबले आप इस तरीके से इन्होंने पॉइंट्स निकाले हैं, इसके रावा राकेश नुगुर्य पे काफी कुछ दारूमदार रहता है, इस टीम के लिए लगाता है, दो सूपर टेन लगाये थे, इन्होंने उसके बाद दो, पाच, तीन इस तरीके से पॉइंट्स निकाले हैं, और जादा अच्छा परफर्म नहीं किया है, और एक ऐसा खिलाडी है, जो इस टीम के लिए अच्छा करता है, उसका नाम MGR है, महिंद्र उनका नाम है, पिछला मुकाबला नहीं खेलाता है, लेकिन उससे पिछले वाले मुकाबले में 9 पॉइंट्स इन्होंने अपने नाम किय हैं, तो इनको उतरना होगा, 27 पॉइंट्स इनके नाम में अब तक, डिफेंस की बात की जाए, गुजराज जाइंट्स की, तो काफे कुछ डिपेंड करता है, परवेश बेंसवाल के उपर, सुनील कुमार के उपर, परवेश बेंसवाल एक बहुत बड़ा नाम है, प्रो क पॉइंट्स ही अपने नाम कर चुके हैं, अब तक, इनके लावा बात की जाए, गरीश अरनाक की, तो उनसे भी काफी कुछ उमीदे रहती है, 19 पॉइंट्स उनके नाम रहे हैं, एक लास्ट मैच में दो टाकल पॉइंट्स उन्होंने निकाले थे, तो जिस तरीके से अब दिल्ली के खिलाफ छोड़ दिया जाए, तो उससे पहले 4, 2, 5, 1 हाइफाइव इन्होंने अपने नाम किया था, लेकिन दिल्ली के खिलाफ वो कमाल नहीं कर पाए थे, इन टोटल 20 टाकल पॉइंट्स इनके नाम हैं, और जब गुजराज जाइंट्स की बात होती है, तो ये खिलाडी की बड़ी बात होती है, जिनको ये टीम मिस कर रही है, और उनका नाम रविंद्र पहल है, जब भी वो मैट पे होते हैं, तो हो काई कहा जाते हैं उनको प्यार से और उन पे नज़रे रहती है, रविंद्र पहल थोड़ी से फिट नहीं थे, इसलिए कुछ माचस से बाहर थे, लेकिन अगर अब आप इनका ट्वीटर हांदल चेक करेंगे गुजराज जायंट्स का, तो दिखेएगा की भई, रविंद्र पहल कभी भी वापसी कर सकते हैं, और हर्याना स्टीलर्स के खिलाफ वो मुकाबला हो सकता है, दूसरी दरफ प्रॉबलम एर बीते कुछ माचस से नहीं चल रहे हैं, तो रेडिंग डिपार्टमेंट तो एक प्रॉबलम का एरिया है ही, साथ में डिफेंस भी है, तो इस टीम को ओवर ओल परफॉर्म करना पड़ेगा, आगे बढ़ना पड़ेगा, और हर्याना स्टीलर्स के खिलाफ जो शांदार परफॉर्म में है, लगाता है सूपर 10 नहीं आये, लेकिन कंसिस्टेंसी रो ने दिखाई है, पूरे सीजन में कई माचस में बहुत चांदार परफॉर्म किया है, पिछले मुकाबले में भी एक सूपर 10 इनके नाम रहा था, इन टोटल 118 पॉइंस ही है, अपने नाम कर इनके साथ काफी इच्छा से देना जानते हैं, रोहित गुलिया, शुरुवात में थोड़ा सा परफॉर्मेंस इन मिड लगा था कि ये थोड़ा आउट आफ फॉर्म जा रहे हैं, लेकिन वापसी गरी बीते 2-3 मुकाबलों की बात की जाए, तो 7-8 इस तरीके से पॉइंस इन्हों ने अपने नाम किये हैं, 63 पॉइंस इनके नाम हैं, और इनके साथ रेडिंग डिपार्टमेंट का जब जिकर होता है, तो कई सारे खिलाडी हैं वैसे इनके बास, लेकिन मीतू ने काफी अच्छा परफॉर्म करके दिखाया है, हाला कि 2-3 माचिस पीछे से वो इत इतने अच्छे नहीं गुजरे हैं, इतने मौके भी नहीं दिये गए हैं, रोहित गुलिया, विकास कंडोला अकेले अपनी टीम को समाला है, मीतू 58 पॉइंट इनके नाम है, अब इनको टीम में मौका मिलेगा, तो एक परफॉर्मिंस इनकी तरफ से भी होनी चाही, और डि पिछले दो मुकाबले इनके बहुत शानदार गए हैं, पाच चार इस तरीके से टैकल पॉइंट निकाले हैं, और अब तक 49 टैकल पॉइंट बेस्ट पॉइंट ये हैं इस सीजन के प्रोकवर्डी लीग, सीजन एड के और इनके साथ सुरेंदर नाड़ा इनसे काफी चुके हैं और उनके साथ मोहित क्योंकि इनके बीते परफॉर्मेंस भी काफी अच्छे हैं, तो इन पे भी एक नजर होनी ही चाहिए, प्रॉब्लम एरिया, हर्याना स्टीलर्स का प्रॉब्लम एरिया न ढूढ़ना थोड़ा सा इसलिए मुश्किल होता है, क्योंकि जब ट परफॉर्म करके निखाए रेटिंग डिपार्टमेंट में, और सुरेंद नाड़ा ने जिस तरीके से परफॉर्मेंस दी है, बीते मुकाबलों में वो उस फॉर्म में वापस है, क्योंकि पिछले मुकाबले में सिर्फ एक टैकल पॉइंट उनके नाम था, तो जो उन्हों हादी उस्त्रो की स्टीम का डिफेंस समझा लेंगे और रेटिंग डिपार्टमेंट की बात की जाए, तो राकेश नर्वाल, राकेश तुन्ग्रोया, महिंद्र स्टीम में अपनी जगे बना सकते हैं, और महिंद्र को खास तोर पर टीम में लेके आना चाहिए, दूसरी त हराफ हरियाना स्टीलर्स की बात कीजए, तो विकास कंडोला, रोहित गूलिया और मीटूस टीम के प्राइम रेडर्स रहेंगी और डिफेंस में जैदीप सुनिंद्र को कोई नहीं उन दोनों का सब्स्टिटूट बन सकता है, इस सीजन में हरियाना स्टीलर्स के लिए और उनके साथ रवी और मोहित इन दोनों ने भी बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, अब लास्ट इंकाउंटर की भी बात करते हैं, जब ये दोनों टीमें पहले मिली थी, तो हरियाना स्टीलर्स ने दो पॉइंट की मार्जन से गुजरात जाइंट्स को हराया था, 38-36 का र उस मैच में गुजरात जाइंट्स के लिए प्लस ये था, हार के बावजूद की राखेश सुन गुरोया का एक सूपर 10 आया था, 19 पॉइंट्स उन्होंने अकेले निकाले थे, तो इस मैच में भी कुछ उसी तरीकी की परफॉर्मिंस की एक बार फिर से परफॉर्म करके ज स्टीलर्स के लिए विकास कंडोला कफ्तान का एक और सूपर 10 आया था, उनके साथ मीतू ने भी एक सूपर 10 निकाला था, उस मैच में डिफिंस की बात की जोए तो सुरिंदुनाडा, जैदी, मोहित सब ने दो दो टैकल पॉइंट्स अपनी टीम के लिए निकाले थे, और विकास कंडोला पिछली बार जब एंकाउंटर हुआ था तो दोनों खिलाडियों ने सूपर 10 लगाया था, पिछला मुकाबला देखा जाए तो उसमें भी विकास कंडोला ने एक सूपर 10 लगाया था, राके सुनग्रोय को अपनी टीम के लिए स्टेप अप करने बहुत ज अच्छे से इस सीजन में परफॉर्म कर रहे है, बीते दो मुकाबलों में 9 टाकल पॉइंट्स इन टोटल लेके आ चुके हैं, 49 टाकल पॉइंट्स उनके नाम है, सिर्फ हाफ सेंचरी, 50 टाकल पॉइंट्स हासिल करने से सिर्फ एक पॉइंट दूर है, एक टाकल बात की जाए तो कुछ ऐसा exceptional player नहीं रज़र आता पर वेश बेंस्वाल से उम्मीदे रहती हैं सुनील कुमार से उम्मीदे रहती हैं महेंदर से रहती है लेकिन रविंद्र पहल की अगर वापसी होती है तो उनको देखने में बहुत मजा आने वाला है इसके बाद एक और मु मुकाबला गवाया एक और मुकाबला गवाया पुनेरी पल्टन्स के खिलाफ उसके बाद जब एक और मुकाबला हुआ गुजराज जाएंट्स के खिलाफ तो वहाँ पे एक बहुत बड़े माजिन से जीत हासल करी और यह याद रखने वाली बात है कि इन चारो नवीन कुमार एक्सप्रिस नहीं खेलेते हैं तो इस टीम में दम है यह टीम परफॉर्म करके दिखा सकती है और पिछले मुकाबले में ही जोगिंदर नर्वाल इस टीम के गपतान वापस आया है तो यह कमाल करके दिखा सकती है नवीन कुमार एक्सप्रिस के बिना यू कि काफी जाधा चल्चा होती है तो नवीन कुमार शायद जल्द ही वापसी भी कर सकते हैं क्योंकि जिस तरीके से टीम ने दवंग दिली केसी की फ्रेंचाइज ने उनकी पोस्ट डाल रही है और लग रहा है कि नवीन कुमार एक्सप्रेस बहुत जल्द मैट पर वापस आ सक और यू मुंबा के खिलाफ ही वापसी जिसमें वापसी करें और पिछली बार जब भेड़े भी थी यह दो टीमे तो नवीन कुमार एक सूपर टेन भी लगाया था तो शायद एक और सूपर टेन उसी तरीकी के सूपर टेन के अम उमीद कर सकते हैं दबंग दिली 14 मुकाबले अब तक खेल चुकी है जिसमें उसने पुनेरी पल्टन, यू मुंबा, बिंगॉल वारियर्स, तेल्गू टाइटन्स, यूपी यूधा, हरियाना स्टीलर्स, पटना पाइरिट्स, गुजराद जायंट्स जैसी टीमों को हराये कुल चार मुकाबले इस टीम ने कवाए हैं और वो जैपूर, बिंगलूरू बॉल्स, हरियाना स्टीलर्स, अब पुनेरी पल्टन्स के खिलाफ जिसमें से दो-तीन मुकाबले अभी रिसेंट के हैं जिसमें नवीन कुमाल नहीं खेले है डिफिन्स की बात की जाए तो गुजराज जायंट्स और तमिल खलाइवाज की खिलाफ अपने मैचेस ड्रौ करें और दूसरी तरफ यू मुंबा की बात की जाए ये टीम पाच मुकाबले अपने ड्रौ खेली है जिसमें एक सबसे इंट्रोस्टिंग बिंगॉल वाडियर्स था और वहीं से इन्होंने वापसी करनी शुरू करी थी एक बार फिर से जीत की तो जो पाच मुकाबले ड्रौ खेले हैं वो तमिल खलाइवाज, यूपी, योधा, अरियाना सीलर्स, गुजराज, जायन्स और एक बिंगॉल के खिलाफ और जो पाच मुकाबले इस टीम ने अपने नाम करें उसमें बिंगलूरू बुल्स को दो बार हराया है तेल्गू ताइटन्स को दो बार हराया जैपुर पिंग पैंथर्स की खिलाफ जीत हासिल करी और जो तीन मुकाबले गवाए वो भी दवंग दिली पतना पाइलेट पुनेरी पल्टन्स के खिलाफ गवाए थे इस मैच में काफी कुछ इंक्रस्टिंग होगा क्योंकि अगर नवीन तो जो उनका पॉइंट्स टेबल 138 टोटल पॉइंट्स प्याटका हुआ है वो और जादा आगे बढ़ेगा उनके जो पॉइंट्स हैं वो अपनी टीम के लिए कितने इंपॉर्टेंट है या आप इस बात से समझ सकते हैं कि इस टीम ने पुनेरी पल्टन्स जापर तो उस तरीके से नवीन कुमार का वापसाना टीम के लिए काफी पॉजिटिव भी रहेगा और उनके बाद विजय मलिक का का थोड़ा सा हलका हो सकता है विजय मलिक कई मैचेस में नवीन के विना स्टैंड डप किया है उन्होंने और अपनी टीम को मैचेस जिताएं है टीम के लिए छोटे-छोटे कॉंटिबूशन इनकी तरफ से आने हैं तीन, दो, छे इस तरीके से पॉइंट सिन्होंने अपने नाम की हैं डिफेंस की बात की जाए तो इस टीम के बास कितने सारे सीनियर प्लेयर्स हैं आप कई सारे लोगों का नाम गिन सकते हैं संदीप न काबले में वापसी की और अपनी टीम को जीत के दरवाजे तक लेके गए संदीप नर्वाल ये शुरुआत तो इन्होंने एक डिफेंडर के तौर पर करी थी लेगे फिर जब नवीन बाहर गए तो टीम के लिए रेडिंग पॉइंट्स भी सारे पॉइंट्स अपने नाम क और इनके बाद एक प्राइम डिफेंडर स्टीम का मंजीत चिलर इनसे काफी कुछ उम्मीदे रहती है क्योंकि जब जोगिंदर नर्वाल नहीं थे तो टीम की कप्ता ने समाली और टीम के लिए जीत भी हासिल करी और उनके बिना कई हार का भी सामना किया तो काफी कुछ सी कशली मकाबले में एक हाई फाइव भी अपने नाम किया इननों ने पाच पॉइंड अपने नाम किये और इनके बार डिफेंस में कुछन की जगे भी बनती है क्योंकि पिछला मकाबला इतना अच्छा गया है पाच टेगल पॉइंड से एक हाई-फाइव होने भी निकाला इस सीजन का अब दबंग देली की प्रॉब्लम एरिया की जब बात होती है न तो ऐसा आपको ज़ादा कुछ लिखता नहीं है कि कई माचेस में विजय मलेक सामने से आखे परफॉर्म करते है तो जब टीम को जीत मिलती रहती है तो ये चीज ढूड़ना थोड़ा सा मश्किल ह होता है और वह भी तब जब सब की तरफ से पफोर्मस आ रहा हुत जैसे पिछला मुकाबला गया अलेइन पोइंट थी consistent perform कर रहे हैं तो नवीर आजए तो दबंग दिली को हराना बहुत मुश्किल हो जाएगा दूसीर तरफ यू मुंबा की बात की जए तो जब से विंगॉल वारियस के खिलाफ एक टाई खेला ना ग्रॉ मुकाबला खेला उसकी बात से इस टीम ने वापसी कर दी और इस टी डिपार्टमेंट में अजीत देते हैं और अजीत ने भी बहुत अच्छी वापसी करी है आठ पाच आठ इस तरीके से पॉइंट्स निकाले हैं और इनके साथ एक आल राउंडर खेलाडी भी एस्टीम के बास राहुल सेथ पाल जो आपके लिए रेड करने भी जाते हैं आ प्रतान फजल अत्रच चली जिनको कोई साइड लाइन नहीं कर सकता बेशक वो परफॉर्म ना करें शुरुआत में हमने ऐसा देखा था कि उनके नाम दो तीन मैचेस में एक भी टाकल पॉइंट नहीं रहा था उसके बाद थोड़ी सी परफॉर्मेंस अप हुई चार चार पॉइंट्स ही अपने नाम कर चुके हैं और इनके बाद रिंकू 34 टैकल पॉइंट इनके नाम है रिंकू पे काफी कुछ डिपेंट करने वाला है अगर इस टीम कुछ जीतना है तो प्रॉब्लम एडिया यो मुमा ने बहुत चांदार वापसी करिया उसमें क्रेडिट इस टीम करते हैं खूब सारे टैकल पॉइंट्स निकाले हैं रिडिंग डिपार्टमेंट में अभिशेक इन प्रेज़न अच्छा कर रहा है लिकिन उनको वह पॉफॉर्मेंस कानसिस्टेंट रखना होगा उस पॉफॉर्मेंस को और एक उस सूपर 10 द्वंग दिल्ली के ख टीम का रेटिंग डिपार्टमेंट, डिफेंस की बात की जाए तो जोगिंदर नर्वाल, संदीप नर्वाल, मंजीत चिलर और उनके साथ कृष्षन अपनी जगे बना सकते हैं, जीवा थोड़ा से मुश्किल है, हाला कि उनकी परफॉर्मेंस काफी अच्छी रही है, लेकिन दबंग दिल्ली के जब वीक पॉइंट की बात होती है, मिसे जीवा एक है, जो कि कई बार आउट होके उपोजिशन टीम को पॉइंट्स दे देते हैं लास्ट इंकाउंटर में, जब पहले ये दोदनों टीम में मिली थी, तो दबंग दिल्ली ने यू मुंबा इस टीम को हराया था, 31-27 का रेशियो रहा था, और उस मैच में जो डिसाइडर था, वो डेफेंस ही था दबंग दिल्ली ने 18 रेड पोइंट और 10 टाकल पोइंट अपने दाम किये थे, वही ही, मुंबा की बात किज़ए तो 18 रेड पोइंट और 6 टाकल पोइंट स्टीम के नाम रहे थे इसमें भी मोहसेन और रिंकू के नाम 3 और रिंकू के नाम 1 टैकल पॉइंट रहा था फजल और हरेंदर दोनों के नाम 0 टैकल पॉइंट और रेटिंग की बात की जए तो अजीत ने 7 पॉइंट अभिशेक के नाम 5 पॉइंट रहे थे दूसरी तरफ दबंग दिल्ली की बात की जए तो नवीन ने 17 रेट पॉइंट से एक और सूपर टैन लगाया था विजे के नाम सिफ दो रेट पॉइंट रहे थे और डिफेंस में जो गिंदर नर्वाल ने चार्ज जीवा ने दो मंजीत ने एक और संदीप नर्वाल ने एक एक ऐसे टैकल पॉइंट निका ले थे तो उस माच में कंसिस्टेंट परफॉर्मस एक ओवर और टीम परफॉर्मस जबंग दिली की तरफ से दिखा था वैसी कुछ उमीद यू मुंबा की तरफ से रहेगी और उनके सुल्तान कप्तान वो भी ऐसी कुछ उमीद करे होगे इस माच में एक बहुत शांदार बैटल धी देखने को न दोनों टीमें तो 17 पॉइंट निकाले थे और कुल 5 पॉइंट अभिशेक निकाल पाए थे लेकिन अभिशेक से पिछले मुकाबले में 11 पॉइंट इन्हों ने अपने नाम कियो और नवीन बीते चार मुकाबलों से नहीं उतरे हैं लेकिन इस टीज का अंदेशा ऐसा खु तो एक हाई फाइव अपने नाम किया दूसरी तरफ यू मुंबा की बात की जए फजल अत्र चली जिस दिन चलते बहुत बड़िया परफॉर्म ये भी करते हैं अब तक बीते दो मुकाबलों में छे तीन इस तरीके से टैकल पॉइंट्स उन्होंने निकाले तो उन पे अब शेक सेंग पर जो की डेटिंग डिपार्टमेंट समालेंगे अपनी टीम को और दबंग दिल्ली के खिलाफ अगर जीत हासिल करनी है ना तो ये खिलाडी ही रेड पॉइंट्स लाके लिखेगा तो ये दो मुकाबले खेले जाएंगे पहले विकास कंडोला की टीम हरियाना स्टीलर्स गुजराज जायंट्स के खिलाफ उतरेगी और उसके बाद दबंग दिल्ली का सामना होगा यू मुंबा के खिलाफ तो ये दो मुकाबले होंगे विकास कंडोला की हरियाना स्टीलर् इन मैच्चेस में क्या होगा ये सब आपको दी ललन टॉप की प्रो कवर्डी लीग की कवरेच कासे कवर्डी में मिलता रहेगा आप देखते रहेए दी ललन टॉप मैं हूँ गरिमा और इसी के साथ अगर अभी तक आपने हमारे नए चानल ललन टॉप स्पोर्ट को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसका लिंक आपको डेस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहाँ जाकर हमारे नए चानल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि वहाँ आपको तमाम स्पोर्ट से जुड़े किस्ते, कहानिया, न्यूज, इंटर्व्यू, उपीनियन, लाइव सब कुछ मिलता है, देखते रहिए दिलले लिंटाओ, शुक्रिया